गुरुग्राम की तस्वीरे भी आपके सामने हैं और नू की तस्वीरे भी आपके सामने हैं तो नू से आपको हमारे सम्वादाता पुनी चर्वा की एक रिपोर्ट भी दिखाते हैं नू में प्रशासर ने कहा कि दो घंटे साड़े बारा से धाईवे तक दुकाने खुली रखे हैं लेकिन तमाम लोग सड़कों पर उत्रे और दुकाने बंद कराने के लिए यहां पर आये थे लोगों का कहना था कि वो लोग सुरक्षित ने उसके बावजूद दुकाने खोल लोग इस वक्त में बाजार इलाके में खड़े नज़र आएंगे यह वो जगा है जहां पर हिंसा की शुरुआत हुई थी और यहां पर कई दुकानों को आग के हवाले किया गया था और उनको घरों को तोड़ा गया था वहनों को जला गया था और उसके बावजूद जब यहां पर पैरा मिल्टरी फोर्सेस की तैनाती की गई है तो ऐसे में अब दुकानदारों से दुकान बंद करने की अपील को ले करके लोग इकठा हुए हैं जिसके बाद अब यहां पर पुलिस पहुंचे और आप देखिए तमाम लोगों को यहां से फौरण हटने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि प्रशासन की तरफ से कहा गया था कि साड़े बारा बज़े से धाई बज़े तक यानि महज दो घंटे के लिए दुकानों को खोल सकते हैं ताकि लोगों को अपनी जरूरत की जो चीज़े हैं वो मिल सके लेकिन इस्थाने लोगों का कहना है कि वो देखिए कि यहां पर किस तरीके से भीड इस वक्त गलियों से निकल किया रही है पुलिस की मौजूद की है धारा 144 लगी हुई है और पुलिस इस वक्त लोगों से क्या रही है कि वो लोग अपने घरों में रहें और कहीं ना कहीं यह जिम्मेदारी इन लोगों की भी बंति है और पुलिस फिलाल इन लोगों को वापस भेज रही है यह मंजर है नू की उस सड़का जहां पर 31 जुलाई को हिंसा हुई थी आगजनी हुई थी घरों को जलाए गया गाड़ियों को जलाए गया और यहां पर पैरामिट्री की फोर्स की तैनाती की गई कैमरमन विपुल के साथ पुनी शर्माटी में भारत वर्ष नू देखे सोना से हमारे समाधाता विवेक शर्मा की एरपोर्ट कि अग लगी ते हैं आग जा तरह सबता लगे सबस्था पहुचे चोट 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 बच्ट हरो रहा है जुवा है जब सब भूक पिसाए हम तावाय थो कर रहे डर के मारे बस मैं में हूं बुढयाई बुढया सब बच्चे ने भूकर पिसाई ने लिया कैनि पाहड तो त और भाई हमारे कुरोई रूंग बचाना सिरफ ऐसे हटकागा जैसे है ऐसे तालाट का कि चले गए हमारे सामान धरा हमार दकेद धरायां सब नूई घवरा के जब आयां देरे नुट खोलो ना कुछ नूखनी खड़ा बाहर के बाहरे घवरा के निगा घवरागा हां और हमार अब बालक च्वटान की पतोई ना कित लोग आप कब गए ती यहां से हम रात गए हम हैसले करके जादा जोर हो रोजब पर सुब चले गए फिर धेरे हम खाट में खड़ोटे भगियां वाँ घर के मारी हमार ना तालो लगे ना कुछ लगे तो आज लोटे हैं पर लोटे ह किस तरह की दिक्कते हुई क्या जहन में आ रहा है आपकी अभी फिला के सब्सक्राइब भी डर बेड़ अब तो पूरी तरह से फोर्स लग चुकी है चुप तो बच्छे आपके भी भार हैं हां चोटे बच्चा रदो बात होई अर यह ताले खोल कदी लाद बादे बार ब आप के खांग करती हैं? मैं बरफ पीच हूँ. वहां पर तकहत पड़ा और कोट के सामें. आंके नम है और बता रही है कि बरफ बेशती हैं. तो अब वहां पर जो आप जा नहीं पा रही है? नहीं जा रही है. बिजनस ठाप के करें. आंके नम हैं और अपनी तकलीव बता रही हैं. और बच्चे बता रहे हैं कि सुरक्ष जगों पर चले गए हैं. छोटे बेटे शोकत से हमने बाचीत की. जिनका कहना था कि पहरेदारी भी रात को की जाती है. तो साफ है कि ये नट करोनी की तस्वीरे हैं. कुछ लोगों कहना है कि वो अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए घरों के बाहर ताले लगा के रखते हैं. कुछ लोग पलायन कर चुके हैं याने की सुरक्ष जगों पर जा चुके हैं. और यहां पर जो लोग मौजूद हैं उनके अंदर दहशत का महल अभी भी बना हुआ है. हलाकि परशाशन दौरा ठोस कदम उठाए जा रहे हैं. लेकिन अभी भी लोगों के अंदर कहीं न कहीं दहशत जिन्दा नजर आ रही है.